एक फ्रेक्षन एक फ्रेक्षन है जो 1 by 3 बन जाता है जब आप 1 सब्ट्रेट करते हो नुम्रेटर से अगर आप नुम्रेटर से क्या सब्ट्रेट करते हो 1 और अगर वह 1 by 4 बन सकता है अगर आप 8 एड करते हो दिनॉम्रेटर में तो बताना है कि वह फ्रेक्षन क्या है तो हम denominator और दोनों ही गईवे हमें अपना fraction निकालना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा दोनों को xy मानना पड़ेगा यहां पर हमें लिखते हैं let numerator और फ्रेक्षन जो भी फ्रेक्षन हमें फाइंड करना है उसका numerator हम क्या मान लेते हैं x मान लेते हैं आप चौक पुरा नाम लिख सकते ही दिए लिए लिखावा दूसरा है आपके दिनॉमिनेटर दिनॉमिनेटर और फ्रेक्षन क्या मान लिए हमने य मान लिए अगर हमें फ्रेक्षन बनाना है अगर हमें क्या बनाना है तो x और y दोनों फाइंड करेंगे और फिर उन दोनों को ऐसे लिख देंगे हमें जो फ्रेक्षन चाहिए वो मिल जाएगी क्योंकि नुम्रेटर रहे रहा और दीनोमेटर रहे रहा अब हमें situation लिने हैं दो-दो situation नॉम्बर 1 और situation नॉम्बर 2 परस्ट पहले हमें इस फ्रैक्शन को लेना बगाँ च्ट फ्रैक्शन है एक्स एंड वाई इधर हम लेते हैं वापस से X और अपन में य यह फैक्षन है हमारी जमने बनाई अब सिच्वेशन मर वन यह बोलना है वन भाई थी आएगा करोगे नूमरेटर में से क्या मानिस करोगे मिलने वाला और अगला क्या खोले है आपको क्या मिलेगा 1 by 4, 1 by 4 कब मिलेगा, जब आप 8 add करोगे denominator में, अगर आप ले denominator में 8 add कर लिया है, तो आपको क्या मिलने वाला है, 1 upon 4, तो बताना है क्यों fraction क्या है, xy का निकाल लो, value, solve करना है, इसको देखो, कैसे करते हैं, देखो, ध्यान लगाना, cross multiply करेंगे, इसे यह होगा, 3x, इसको इससे multiply करना है, इसको इससे multiply करना है, 3, इसको इससे multiply कर दो, y, अब आप चाऊओ, इसको this equation बिना सकते हो, यह y का value है, इसका value आप चाऊचा से substituted methods भी कर सकते है, y का value हमाने पास है, अब यहां करते है स्वाल, cross multiply करेंगे, इसको से multiply, इसको से multiply, 4x is equal to y plus 8, अब यह y का value आ चुका है, अब यह वाला value हमें यहां पर क्या करना है, substitute करना है, substitute the value of y in equation second, अब यहां पर करेंगे, यह हमें equation 1 है, और यह equation का हो गया है, आपके 2 में, यहां रखना है, दगो, 4x आ चौ इसको elimination से भी कर सकते हो, अगर आपको लगता है, elimination से भी आप कर सकते हो, क्यों से करूँ elimination से, इससे कर लेता हूं लोग, 4x का, y का value यहां रिका हुआ, क्या है, 3x minus 3, अब लस किलना दे रगा है, 8, इसको इधर बेज, तो 4x minus 3x, और इधर क्या बचा हुआ है, 8 में से 3 गया 5, घटा हो तो, x का value क्या मिला, जल्दी आगया है, इससे, तो यह यह न, यह वाला value जहां रखती है, यह वाई हिटा कर, यह वाई का value हम रखती है, यह वाला, अब यह जो एक सा value है न, यहां रखेंगे तो हमें y ही मिल जाएगा, तो यहां पर हम क्या लिखते हैं, put the value of x in equation first, क्या रखो, 3 का 3, x का वाली कितना है है, 5, minus 3 is equal to y, 5 तरी जा, 15 minus 3 equal y, तो तो y का वाली क्या है है, गटा दो, हमें x भी मिल चुका है, हमें y भी मिल चुका है, और हमें चाहिए, अब fraction चाहिए, हमें क्या चाहिए, fraction कैसी होती है, x upon y, x upon y, आप चाओ तो चेक कर सकते हो, जो answer right है, देखो यह रहा, यह number है वो, इसने बोला, अगर आप one minus करोगे, कहां से, numerator से, अगर मैं यहां से one minus कर दूँ, तो मुझे जो मिलने वाला है, वो क्या है, one by three, तो one by three, यह जो काट कर देख लिए, एक बार आएगा, यह three time जाएगा, यह हमारा fraction है, second वाला भी देख सकते हो, यह बोला है, अगर आप denominator में क्या add करते हो, तो आपको क्या मिलेगा, five by twenty, और five by twenty काटोगे तो हमें क्या मिलेगा, तो ऐसे आप चेक कर सकते हो, जो भी मैंने किया, वो correct है यह नहीं, इसका मतलब, हमारा answer तुम correct है, five by twelve correct answer है, भी मैंतुम, रभी मैं यह दिसे बोले मैं सकती है, एंग गजेख सकते हैं का यह हैं,